शत्रु की समझदारी कम और हमारी अपनी बेवकूफ़ी ज्यादा। हम इस तमाशे को पूरी दुनिया को लाइव टेलीकास्ट कर रहे थे और उस पूरी दुनिया में से दुश्मन भी थे जो ये देख रहे थे कितने आदमी उतर रहे हैं, क्या हथियार है उनके पास, क्या तैयारी है, कितने बजे उतर रहे हैं, हर चीज शत्रु देख रहा था और रनिंग कमेंट्री उन आतंकवादियों को पास कर रहा था। उन आतंकवादी जो शायद थक गए थे, हार गए थे, टूट गए थे, हमारी अपनी बेवकूफी से वो चौकन्ने हो गए, तैयार हो गए। वंदे मातरम। साहब मैं जाऊंगा। ये उत्तर था उस प्रश्न का जो आज से 28 वर्ष पूर्व गढ़वाल रेजिमेंटल सेंटर में किसी ने पूछा था कि रिक्रूटों, अपनी ट्रेनिंग के पश्चात स्पेशल फोर्सेस कमांडो के सिलेक्शन के लिए तुम में से कौन जाना चाहेगा? तो एक आदमी ने हाथ उठाया और कहा, साहब मैं जाऊंगा। नाम रिक्रूट गजेंद्र सिंह बिष्ट। रिक्रूट की ट्रेनिंग अर्थात आप समझ लीजिए कि किसी आग के ऊपर रखे हुए तवे पर समय गुजारना जैसा होता है। हर रिक्रूट चाहता है कि मेरा यह समय पूरा हो, और गजेंद्र सिंह बिष्ट ने क्या चुना कि उस तवे पर जो अपना समय पूरा करेगा उसके पश्चात वो उस आग में कूदेगा। आग अर्थात स्पेशल फोर्सेस कमांडो ट्रेनिंग का प्रोबेशन का 3 महीने का पीरियड, उसमें कूदने का उसने निर्णय लिया। गजेंद्र सिंह बिष्ट नाम का लोहा उस आग में कूदा। पहाड़, जंगल, तपती रेत, वो लोहा गर्म हुआ, तपा, पिघला, ढला, और 3 महीने के बाद उसमें से जो व्यक्ति निकला, गया तो था वो राइफलमैन गजेंद्र सिंह बिष्ट, लेकिन जब बाहर निकला तो paratrooper Gajendra Singh Bisht 10 special forces para commando ये बन के निकला। लेकिन एक आदत उस व्यक्ति की नहीं गई, हर बात में वो यही कहता, साहब मैं जाऊंगा। जब भी कोई मुश्किल हो, परेशानी हो, कार्य दुर्गम हो कि ये नहीं होगा, गजेंद्र सिंह बिष्ट खड़ा होता, बोलता साहब मैं जाऊंगा। उसी अंतराल में आया एक मौका, रेजिमेंट में पूछा गया एनएसजी कमांडोज में जाना है ब्लैक कैट टीम में, कौन जाएगा? फिर दहाड़ा शेर, साहब मैं जाऊंगा। और वो गया एनएसजी कमांडो में, ब्लैक कैट टीम में। उसने अपना कार्य पूरा किया, जो अभियान दिया गया उसे पूरा किया सफलता से, और वापस आया 10 पैरा स्पेशल फोर्सेस रेजिमेंट में। और उसी दौरान फिर कारगिल की लड़ाई लगी, वहां पर उसकी रेजिमेंट गई, उसकी टीम गई, और वहां पर भी जब भी कोई मुश्किल छोटी, काम मुश्किल असंभव हो तो एक हाथ खड़ा होता, साहब मैं जाऊंगा।
उसके बाद वो अपना कार्य करते रहे। उसके बाद फिर से आया रेजिमेंट में एक फिर वही बात कि इस बार फिर एनएसजी में जाना है, वॉलंटियर कौन जाएगा? फिर हाथ खड़ा हुआ, साहब मैं दोबारा जाऊंगा। हवलदार गजेंद्र सिंह बिष्ट दोबारा एनएसजी कमांडो के लिए वापस चल पड़े। इस बार लेकिन जब वह गए तो उनका विवाह हो चुका था, उनके दो छोटे छोटे बच्चे थे। बड़ा प्रेम करते थे वो अपने बच्चों के साथ, लेकिन वो अपनी पत्नी को हमेशा कहते थे कि मैं तुम्हें बहुत प्यार करता हूं, बच्चों से, परिवार से प्यार करता हूं, लेकिन जब तक मेरे सर पे टोपी है, कमर में बेल्ट है, सबसे पहले देश है, क्योंकि राष्ट्र सर्वोपरि है, राष्ट्र सर्वोपरि है। स्वभाव से वो बहुत निर्मल थे। वो इतने निर्मल कि वो सड़क पर चलते हुए जाएं और कोई उन्हें धक्का दे दे, अपशब्द भी कहे, तो वो आदमी पलट के बोलता था, भाई साहब माफ कर देना, और अपने रास्ते चला जाता था। उसको शायद यह भ्रम भी हो जाएगा कि आदमी डरता तो नहीं है। वो इतने सरल थे आम जिंदगी में। लेकिन उसके बाद जैसे होता है सेना के हर यूनिट में, एनएसजी में भी वहां के जो प्रशासनिक कार्य होते हैं वो हर कमांडो बारी बारी से उस कर्तव्य का निर्वाह करता है। उसी में से एक कार्य होता है कोत का कार्य। कोत अर्थात शस्त्रागार। उस शस्त्रागार का इंचार्ज थे वो, और उसी समय 26/11 यहां मुंबई में शत्रु ने हमला कर दिया। सारे कमांडो वहां से एक एक करके रवाना होने लगे। हर कमांडो को उन्होंने शस्त्र दिए, हथियार दिए, एम्यूनिशन दिए, विदा किया। और सबके जाने के पश्चात इस बार उनसे किसी ने पूछा नहीं, वह खुद गए अपने सीनियर अधिकारी के पास, सैल्यूट मारा, जय हिंद साहब, क्या बात है, मैं साहब हवलदार गजेंद्र सिंह बिष्ट साहब मैं भी जाऊंगा। और वहां दिल्ली से जितने भी हवाई जहाजों में कमांडो आए, उसके आखिरी जहाज का आखिरी सैनिक हवलदार गजेंद्र सिंह बिष्ट चढ़ गए उसमें। यहां जब पहुंचे तो उनकी टीम Nariman House वाले में तैनात थी। वहां पर पहुंचे तो उसके पुराने साथी थे, बोले अरे गजेंद्र तुम? बोला अकेले अकेले, मैं कहां छोड़ दूं मौका। सिपाही की जिंदगी में शत्रु से दो दो हाथ लेने का मौका मिल जाए भाई साहब, इससे बड़ी कोई स्वर्ग नहीं, कोई जन्नत नहीं। उसी क्षण के लिए तो हर सिपाही जीता है। वो क्षण हवलदार गजेंद्र सिंह बिष्ट कैसे जाने देते। बस उसके बाद बात आई। लेकिन अब जब वहां पहुंचे तो Nariman House का जो इलाका था वो शत्रु के कारण कम और हमारी अपने कारनामों के कारण वो ऑपरेशन बड़ा जटिल हो गया था। एक बिल्डिंग से दूसरा बिल्डिंग चिपके हुए, एकदम सटे हुए, और कमांडोज जब वहां आए तो ये सोच रहे थे कि इलाका खाली होगा, आतंकवादी किसी बिल्डिंग में होंगे, हमें उन्हें साफ करना होगा। लेकिन उन्हें आश्चर्य हुआ कि वहां पर हर गली में, हर खिड़की पर, हर छत पे लोग भीड़ बढ़े हुए थे। अब उनके लिए शत्रु का संहार करना चुनौती थी, लेकिन उससे बड़ी चुनौती बन गई कि हमारा कोई अपना देशवासी घायल ना हो जाए, और ये चुनौती कैसे पूरी की जाए। और इस बात का पता नहीं, एक तो बिल्डिंग सब बता रहे थे कि वहां पर आतंकवादी हैं, लेकिन कमांडोज जानते थे कि बाकी जगह भी हो सकते हैं, वो शांत बैठे होंगे मौके के इंतजार में कि उसको खाली समझकर कोई कमांडो आए और वो नुकसान हो जाए। शत्रु को पता था कमांडो कहाँ है, कमांडोज को ये नहीं पता था शत्रु कहाँ कहाँ पर है। लेकिन पहला चुनौती, जैसा कि मैंने कहा कि हमारे अपने सिविलियंस को वहां से निकालना था, तो जो Nariman House का जो बिल्डिंग था उसके आसपास जो थे जितने बिल्डिंग, उसमें बहुत सारे सिविलियन थे, जो कि इतना नजदीक कि मान लो एक खिड़की से कूदे तो कोई दूसरे खिड़की में चला जाए। सामने इस बिल्डिंग में यहां पर आतंकवादी, सामने वाले बिल्डिंग में जो घर है उसमें आम सिविलियन लोग दबे थे, सहमे थे, चुपचाप बैठे हुए, डरे हुए, सांस भी नहीं ले रहे थे एकदम। अब फिर बात आई कि इनको निकालेगा कौन, तो फिर वही बात हुई, हाथ खड़ा हुआ, साहब मैं जाऊंगा। और गजेंद्र सिंह बिष्ट चल पड़े। रात के अंधेरे में चुपचाप वहां पर जाते, लोग डरे, कुछ लोग तो दरवाजा ना खोलें। अब चुनौती ये कि ये कार्रवाई इतने धीरे से होनी है, इतने चुपचाप होनी है, यहां से हम आदमी को निकाल के ले जाएं और वहां दीवार के पीछे आतंकवादी को पता ना चले, आवाज नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते। दरवाजा खुलवा रहे हैं, कुछ लोग दरवाजा खोल नहीं रहे हैं, कुछ लोग खोल रहे हैं तो कुछ रोने लग गए। और उस वक्त कमांडोज ने उनके हाथ पर मुंह रखा कि आवाज मत करो, बगल में कमांडोज हैं। और कुछ ऐसे भी थे कि बोले मेरा यहां पर पैसा और ज्वेलरी भी है। कमांडोज ने कहा कि तुम पहले बच लो, उसको बाद में बचा लेंगे। खैर जो भी है, किसी तरीके से सारे पार हुए। उसी में से फिर एक ऐसा कमरा था जहां पर घुसने के लिए दूसरे बिल्डिंग से घुसने के अलावा कोई रास्ता नहीं था, लेकिन वहां पर लोहे की जाली थी जो दीवार में लगी रहती है, हम लोग लगाते हैं। अब यहां पर यह था कि उस जाली को काटने के लिए आप औजार का इस्तेमाल नहीं कर सकते, कोई आयरन कटर वगैरह का कोई इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि उससे आतंकवादी को पता चल जाएगा कि वहां पर कोई काट रहा है। हवलदार गजेंद्र सिंह बिष्ट ने अपनी कटार निकाली, तीन घंटे लगाए, तीन घंटे धीरे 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 करके चुपचाप उन्होंने पूरी ग्रिल काटी और वहां से उन लोगों को निकाला। जब उस बिल्डिंग के जिसमें आतंकवादी छुपे थे उसके चारों तरफ जितने भी लोग थे उन सबको निकालने के पश्चात Nariman House में घुसने का प्रयास किया कमांडोज ने। एक पतला संकरा सा रास्ता था, एंड जैसे ही वो वहां गए ऊपर से फायर आया, हमारे सिपाही समझ गए this is a damn kill zone.
यहां पर हम जाएंगे तो मारे जाएंगे, ये जाल है, यहां से हम नहीं जा सकते। अब नीचे से आप जा नहीं सकते और कहीं से जा नहीं सकते, तो देखें क्या फिर रास्ता क्या है। हे भगवान, आसमान, हेलीकॉप्टर बुलाया जाएगा, ऊपर से उतरेंगे। फिर पूछा गया कौन कौन जाएगा? फिर हवलदार गजेंद्र सिंह बिष्ट साहब, मैं जाऊंगा, मैं जाऊंगा। और उसके बाद ले जाया गया उनको हेलीपैड पे। हेलीपैड पे चढ़ने के पहले एक आखिरी फोन उन्होंने किया अपनी पत्नी को, Vinita जी को, और कहा कि मैं ठीक हूं, मेरे पास वक्त बहुत कम है। उस वक्त उनको लगा होगा कि शायद वो फोन करने का वक्त कम है, लेकिन किसको पता था कि वो अपने जीवन के वक्त की बात शायद कर रहे हैं। जो भी हो, हेलीकॉप्टर से गए, ऊपर से उतरे। शत्रु की समझदारी कम और हमारी अपनी बेवकूफी ज्यादा। हम इस तमाशे को पूरी दुनिया को लाइव टेलीकास्ट कर रहे थे और उस पूरी दुनिया में से दुश्मन भी थे जो ये देख रहे थे कितने आदमी उतर रहे हैं, क्या हथियार है उनके पास, क्या तैयारी है, कितने बजे उतर रहे हैं, हर चीज शत्रु देख रहा था और रनिंग कमेंट्री उन आतंकवादियों को पास कर रहा था। उन आतंकवादी जो शायद थक गए थे, हार गए थे, टूट गए थे, हमारी अपनी बेवकूफी से वो चौकन्ने हो गए, तैयार हो गए। उनको पता था वो आने वाले हैं। अब जब छत पर उतर गए तो फिर एक सवाल कि अब छत पर तो उतर गए, अब यहां से नीचे कौन जाएगा? फिर वही जवाब, साहब मैं आगे जाऊंगा। और हवलदार गजेंद्र सिंह बिष्ट सबसे आगे निकले अपने दल का नेतृत्व करते हुए। ऊपर से छत से पहले मंजिल सारे कमरों में घुसे, धराशायी किया, क्लीन किया, क्लियर किया, ओके सिग्नल। उसके बाद अगला कमरा, वो जब क्लीन कर रहे थे ऊपर वाले कमरों में, उसमें जो धमाका हो रहा था, हम लोग उसका भी लाइव टेलीकास्ट दुश्मन को बता रहे थे और दुश्मन रनिंग कमेंट्री उन आतंकवादियों को बता रहा था कि पहला ऊपर वाला मंजिल क्लियर हो गया है, तुम तैयार हो जाओ। तो वो तैयार बैठे थे क्रॉस पोजीशन लेकर। जब कमरे में आतंकवादी थे, उसमें आतंकवादी थे, दोनों ने क्रॉस पोजीशन ले, अर्थात कमरे में जितने सोफे थे, अलमारी थे, उसको दो तरफ धकेला, एक इस तरफ एक सामने से, कि जो भी कमांडो आएगा उसको दो तरफ से निशाना बनाया जाएगा, एक 90 डिग्री और एक यहां से 180 डिग्री की तरफ से। और पहला कदम हवलदार गजेंद्र सिंह बिष्ट ने अपनी MP5 rifle लेके जैसे ही वो घुसे तो हथियार उनका ऐसे था, इस तरह से पकड़ा था, बुलेट प्रूफ पहनी थी, आगे भी प्लेट होती है, पीछे भी प्लेट होती है, लेकिन यहां वाला आतंकवादी ने फायर किया, प्लेट यहां थी, यहां थी, हथियार हाथ ऐसे था, यहां गजेंद्र सिंह बिष्ट के गोली लगी।
गजेंद्र सिंह बिष्ट वहीं गिर गए, लेकिन उन्होंने लड़ाई जारी रखी, उस एक आतंकवादी को ध्वस्त किया और दूसरे को वहां किया, मौका दिया अपने साथियों को कि वो प्लान कर पाए। बाकी बाद में उसके साथी आए और पहले उन्होंने गजेंद्र सिंह बिष्ट की शव को बाहर निकाला और फिर कार्रवाई करी, आतंकवादी खत्म, ऑपरेशन Nariman House कंप्लीट। लेकिन एक बार फिर हवलदार गजेंद्र सिंह बिष्ट ने देखा कि यहीं कहीं यमराज घूम रहे हैं, यमराज घूम रहे हैं, उनको टास्क मिला है कि आज इन सारे सैनिकों में से एक आदमी की शहादत लेनी है। हवलदार गजेंद्र सिंह बिष्ट गए यमराज के पास, भाई साहब क्या है, किस लिए आए हो? मुझे एक शहीद लेना है। यमराज साहब मैं जाऊंगा। जय हिंद, धन्यवाद।